हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। और आज एक और धमाकेदार वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूं। माइक्रोसॉफ्ट में जो भी एमसीक्यू यानी कि आपसे जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चनों को लेकर के आपके सामने फिर से आया हूं। और उम्मीद है आप लोग रेडी होंगे। और पिछली जितनी भी वीडियो आपने देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो जाकर के देख के आइए, क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चन विद एक्सप्लेनेशन मैं आपको बता रहा हूं। मैं रोज ये बात कहते रहा हूं आपको, ठीक है ना, आज फिर ये बात मैं कह रहा हूं। तो चलिए अगला आगे के क्वेश्चन को हम देखते हैं और आगे के क्वेश्चन कौन कौन से क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, पूछे गए हैं। कुछ का आंसर तो आपको मैं पहले ही बता चुका हूं, हो सकता है वो क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन फिर से आ चुका हो, लेकिन पूछने का तरीका थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। चलिए देखते हैं, क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं हम लोग, और बहुत ही कायदे से देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल वाला आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपके चैनल पर यानी आपके मोबाइल पर मेरा एक छोटा सा नोटिफिकेशन पहुंच जाए कि मेरी वीडियो पड़ गई है, आप देख लें, आपकी जरूरत है, आप वहां पे देख सकें, ठीक है। चलिए बहरहाल ये तो हो गई गुफ्तगू। और अगर हम बात करते हैं क्वेश्चंस की, जिसका आपको इंतजार है, बेहद बेसब्री से इंतजार है, क्वेश्चन कौन सा है, तो चलिए देखते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है, 71 क्वेश्चन पे हम लोग हैं, हम लोग 70 क्वेश्चन तक कर चुके हैं, 71 पे हैं हम लोग। और 71 का जो क्वेश्चन हमारा क्या है, पूछ रहा है आपसे, आप वर्तमान कॉलम को कैसे तोड़ सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में अगर आपने कोई कॉलम बनाया है, उस कॉलम को दूसरे कॉलम में कैसे ब्रेक कर सकते हैं। शॉर्टकट की बतानी है आपको, अल्ट के साथ इंटर करने पर, कंट्रोल के साथ इंटर करने पर, alt plus shift plus enter करने पर, या control plus shift plus enter करने पर यह काम आपका होगा। बहुत ही प्यार से क्वेश्चन पूछा गया और बहुत ही डाउटफुल क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। अगर आपको मालूम है तो आप आंसर बता सकते हैं कमेंट में, नहीं मालूम है वीडियो को पूरा देखिए आप विदाउट स्किप, ठीक है। चलिए आंसर जानने के लिए हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की स्क्रीन पर चलते हैं और इसका आंसर हम जानते हैं कि करंट के कॉलम को कैसे हम ब्रेक कर सकते हैं। चलिए तो मैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की स्क्रीन पर चलता हूं। ये है हमारी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की स्क्रीन, आपको दिख रहा होगा, कोई भी वर्जन हो, काम सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा, कॉलम तो आप लोग में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे टेबल बनाना पड़ेगा, I am right, है ना? जी नहीं, यहां टेबल नहीं बनाना है कि आप टेबल, क्योंकि टेबल लग करके आता क्वेश्चन में तब टेबल बनाते हैं आप, यहाँ आपको टेबल नहीं बनाना है बॉस। ये बड़ी समस्या आ गई कि टेबल नहीं बनाना, क्या करना है। आजकल आप लोग देखते होंगे बहुत सारे किताबें या मैगजीन्स जितनी भी चीजें आती हैं या आपका न्यूज़पेपर, ये सब जितने भी आते हैं ये सारे के सारे कॉलम वाइज लिखे होते हैं। अगर आपने अभी तक यूज नहीं किया कॉलम का, वैसे तो लोग डायरेक्टली करते हैं, कॉलम का यूज नहीं किया, तो मैं आपको बताना चाहता हूं, मैंने बताया क्या कि आजकल जितने भी पेपर आते हैं, जितने कॉलम, जितने भी मैगजीन आती हैं, या फिर आपके जो क्वेश्चन आंसर की जो किताबें आ रही हैं, आपको गाइड्स मिल रही हैं, वो सारे के सारे जो हैं कॉलम में ही होते हैं। इधर लिखा होता है, फिर आफ्टर that इधर लिखा होता है, फिर आफ्टर that इधर लिखा होता है। आइडिया लग गया होगा, समझ में आ गई है बात, समझ में आ रही है आपको? चलिए अब ये तो पता चल गया आपको। अब मैं आपको क्वेश्चन बताने वाला हूं, इससे संबंधित और भी क्वेश्चन बताऊंगा। पहले सवाल आता है इसके लिए हम क्या करें। मैं देखता हूं बाय डिफॉल्ट कितने, क्वेश्चन नोट करो, बाय डिफॉल्ट कितने कॉलम अप्लाई होते हैं। क्वेश्चन पूछा गया बाय डिफॉल्ट कितने कॉलम अप्लाई होते हैं। वीडियो को रोक करके देखें, क्वेश्चन को नोट करें। क्वेश्चन मैंने बोला बाय डिफॉल्ट कितने कॉलम पेज पर अप्लाई होते हैं, टेक्स्ट कॉलम ना का टेबल कॉलम। ओके, मैं यहां पे लिखता हूं और आप खुद बताइए यहां पे कितने कॉलम मैंने यहां पर मेंशन किया है। ये देखिए, ये मैंने मैटर दिखा है, कितने कॉलम यहां पे मेंशन किया गया है। और बहुत से लोगों का आंसर जानते कितना आएगा, दो। मैं उनसे कहूंगा गलत है, आप समझ नहीं पा रहे हैं क्वेश्चन को। ये जो आप बात कर रहे हो ये पैराग्राफ है, जो आपने दो बताया ये पैराग्राफ आपको नजर आ रहा है। एक पैराग्राफ ये नजर आ रहा है आपको और एक पैराग्राफ ये नजर आ रहा है। ये पैराग्राफ है, ये कॉलम नहीं है। कॉलम क्या है चलो देखते हैं। कॉलम के लिए ये जो आपने टेक्स्ट लिखा है मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूं, हालांकि बिना सेलेक्ट करने, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहता हूं और समझाना चाहता हूं। तो पहला क्वेश्चन तो आपने लिख लिया होगा, डिफॉल्ट कॉलम क्या है, एक होता है। डिफॉल्ट कॉलम कितना होता है, एक। ये एक कॉलम है पूरा, जहां से जहां तक पेज की मार्जिन है पूरा का पूरा आ रहा है, इसको बोलते हैं एक कॉलम। अब बात आती है इसको हम दो या तीन कॉलम में कैसे बदल सकते हैं। बदलने का तरीका मैं बाद में बताता हूं, पहले बनाते कहां से ये समझते हैं, ठीक है ना। वो अभी जो क्वेश्चन है ना उसका आंसर मैं बताऊंगा अभी, वो इसी में छुपा हुआ है, क्योंकि इसको नहीं समझ पाएंगे तो उसका आंसर नहीं दे पाएंगे सर आप। सबसे पहले आप देखिए, कॉलम कैसे बनता है, अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आप कैसे बताएंगे कॉलम कैसे बनता है? चलिए बताता हूं। कॉलम बनाने के लिए आपने टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लिया, या वैसे भी बना सकते हो आप, ठीक है। मैंने सेलेक्ट कर लिया है। यहां से मैं जाता हूं लेआउट वाले ऑप्शन में, ठीक है, और आपको पेज सेटअप में एक ऑप्शन दिख रहा होगा कॉलम। ना ना, ये आंसर वो नहीं है जो आपसे पूछा गया है ऑन स्लाइड। पीछे जो क्वेश्चन पूछा गया था वो नहीं है, ये क्वेश्चन तो वो है अब जो मैं बोल रहा हूं। देखो एक क्वेश्चन का भी आंसर मैंने नहीं दिया है, पहले वाले का क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया जो पूछना था, दूसरे क्वेश्चन का आंसर मैंने नहीं दिया अभी जो मैंने कहा कि कॉलम कहां से बनता है, तो कॉलम कहां से बनता है वो मैं ऑप्शन देना हूं। लेआउट में जा करके, कहां से बनता है? लेआउट में जा करके बनता है। तो आपसे क्वेश्चन आए किस टैब में कॉलम अगर बनाना चाहते हैं किस टैब में जाना पड़ेगा, तो आपको बताना पड़ेगा लेआउट टैब में जाना पड़ेगा। नोट करो, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आपसे बात आती है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है किस ग्रुप में यह ऑप्शन आता है, तो लेआउट टैब के किस ग्रुप में आपको मिलेगा? लेआउट टैब के आपको पेज सेटअप ग्रुप में यह ऑप्शन आपको मिलेगा, ठीक है ना, पेज सेटअप में ये मिलेगा। अब बात आती है कॉलम बनता कैसे है, बनेगा कैसे? तो आप कॉलम वाले टैब में जाइएगा और आप देखिएगा डिफॉल्ट रूप से वन होता है। आप दो कॉलम कर सकते हो, आप तीन कॉलम कर सकते हो, मैं थोड़ा जूम करके दिखा देता हूं आपको, तीन कॉलम कर सकते हो। अब और क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, क्या लेफ्ट में कम राइट में कर कर सकते हैं, ज्यादा कर सकते हैं टेक्स्ट को? कॉलम में अगर इस कॉलम डिवाइड करें तो लेफ्ट में कम कॉलम, कॉलम की साइज कम हो, राइट में मैटर ज्यादा है अगले कॉलम में, या राइट में मैटर कम हो लेफ्ट में मैटर ज्यादा हो, ऐसे भी कॉलम क्रिएट कर सकते हैं, why not कर सकते हैं, ऑप्शन दिख रहा है आपको। ओके, अंडरस्टैंड। चलिए अब मैं आपको यहां पे टू कॉलम करके दिखाता हूं। ये हो गया दो कॉलम। अब आप कहोगे सर मेरे को कॉलम तो एक ही नजर आ रहा है, दूसरा क्या? ये जो बगल में बाजू में आपको खाली जगह दिख रही है ना, मैं इसको कंट्रोल जे कर देता हूं, जस्टिफाई कर दिया यहाँ पे। ये जो बगल में आपको स्पेस दिख रहा है वो यही है दूसरा कॉलम। अब इसको करने के लिए मैं आपको बताता हूं जो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ये वाला क्वेश्चन तो ये पूछा गया आपसे कि करंट कॉलम को कैसे दूसरे कॉलम में हम कन्वर्ट यानी कर सकते हैं, कैसे तोड़ सकते हैं इसको। तो चलिए तोड़ करके दिखाते हैं हम आपको। बाई ऑप्शन तोड़ते हैं पहले, ठीक है, ये देखिए मैंने ये वाले को अभी और आप आगे लिख सकते हो। अब कहा जाता है कि आप जब तक ये पूरा कॉलम नहीं कर लोगे ना तब तक ऊपर वाले कॉलम में नहीं आएगा। तो आप इसको कैसे तोड़ेंगे, यहां पे आप कर्सर कहीं से भी जितना आपको जो चाहिए सेलेक्ट करें, कर्सर रखें और अपने कीबोर्ड से कंट्रोल दबाएं, शिफ्ट दबाएं और इंटर बटन दबा दें। कॉलम टूट गया, आंसर मिल गया। आंसर मिला, जी हाँ, कंट्रोल शिफ्ट और इंटर अगर आप दबाते हैं तो ये आपका आंसर आ जाता है। तो कंट्रोल शिफ्ट प्लस इंटर की मदद से आप ये काम कर सकते हैं। तो इसका आंसर फोर्थ वाला है, control plus shift plus enter. मैंने कई क्वेश्चन बताए आपको, आपको बताया डिफॉल्ट कॉलम कितने होते हैं, ठीक। अभी एक क्वेश्चन और बताऊंगा, डिफॉल्ट कॉलम कितने होते हैं वो आपको बताया। फिर मैंने बताया आपको कि कॉलम के लिए किस टैब में जाना पड़ता है, ठीक। फिर बताया कॉलम को बनाने के लिए किस ग्रुप में जाना पड़ता है, किस टाइप, इस किस टाइप के किस ग्रुप में जाना पड़ता है। फिर मैंने आपको बताया कॉलम कैसे, ये जो क्वेश्चन था उसके बारे में बताया, कॉलम को कैसे तोड़ सकते हैं। और अब एक और क्वेश्चन बता रहा हूं, नोट करो। ये देखो, ये ये कॉलम बना है, कॉलम के बीच में जो गैप दिख रहा है आपको, ये गैप, ये वाला गैप, ये वाला गैप पूछा जाता है, ये गैप कितना होता है, नोट करो। 0.5 इंच का गैप होता है। कॉलम के बीच में जो गैप होता है वो 0.5 इंच का गैप होता है। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है आपसे। रेडी? ओके, कितने क्वेश्चन मिले एक ही से, कई क्वेश्चन मिले, तो नोट करते जाओ। इसलिए स्किप करने से मना करता हूं कि अगर स्किप कर दोगे तो सिर्फ एक ही क्वेश्चन का फायदा उठा पाओगे, ऐसे कई क्वेश्चन का फायदा आप उठा पाओगे, क्योंकि हम यहाँ पर आपको भाई क्वेश्चन से आपको पूरा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खत्म करने के मूड में है और आप पहले से वैसे ही भागने के मूड में हो। नहीं, बैठो करो, पूरी वीडियो देखो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे के क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए सेकंड क्वेश्चन यानी जो है वो क्या लिखा हुआ है, मार्जिन और टेक्स्ट के बीच, मार्जिन और टेक्स्ट के बीच की जो जगह होती है उसे क्या कहा जाता है? लाइन स्पेसिंग कहा जाता है, पैराग्राफ स्पेसिंग कहा जाता है, इंडेंट कहा जाता है, या इनमें से कोई नहीं कहा जाता है। अब इस काम को करने के लिए हम चलते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की स्क्रीन पर। मैं इसको फिर से बैक चला जाता हूँ, पूरा दिखाता हूँ, कंट्रोल जेड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे ये है हमारे पास मैटर।
ठीक है ना। ये हमारी मार्जिन है, ये हिस्सा हमारा क्या है, मार्जिन, ये पूरा हिस्सा क्या है, मार्जिन, ठीक। और अगर मैं यहां पर इंडेंट का प्रयोग करूं, ठीक है, ये क्या हो गया, इंडेंट हो गया। क्या हो गया, इंडेंट। अब यहां पे क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे, मार्जिन और टेक्स्ट के बीच की जगह को क्या कहा जाता है, क्या कहते हैं, ठीक है। तो मार्जिन और टेक्स्ट के बीच की जो जगह होती है उसको हम बोलते हैं इंडेंट। क्या बोलते हैं, इंडेंट, ठीक है। लिखो अगला क्वेश्चन लिखो, आंसर इसका मिल गया भैया, इसका आंसर सी है, यानी तीसरा नंबर इंडेंट बोलते हैं। मार्जिन और टेक्स्ट के बीच की जो जगह होती है उसको हम बोलते हैं इंडेंट। क्या बोलते हैं, इंडेंट। अगला क्वेश्चन लिखो, शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल के साथ एम से इंक्रीज इंडेंट होता है। नोट करो, अगर आपको इंक्रीज इंडेंट चाहिए तो कंट्रोल के साथ एम दबाइएगा, एम फॉर मंकी, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस एम। और अगर आप डिग्री डिक्रीज इंडेंट का यूज करना चाहते हो तो कंट्रोल शिफ्ट एम दबाइएगा, तो इंडेंट की साइज डिक्रीज हो जाएगी। समझ में आया? दो क्वेश्चन मैंने बताया, तीन क्वेश्चन बताया, दो शॉर्टकट की बताई। पहली बताई कंट्रोल एम जो कि इंडेंट की शॉर्टकट की होती है, दूसरी बताई डिक्रीज इंडेंट की शॉर्टकट की क्या होती है, control shift plus M press कर दीजिएगा, डिक्रीज इंडेंट का। नेक्स्ट क्वेश्चन और तो सुनो भाई साहब, मैं कंट्रोल एम कर रहा हूं तो आप देख रहे हो गैप हो रहा है, कितना हो रहा है ये सवाल आता है। नोट करिए, 0.5 इंच डिफॉल्ट होता है, जो गैप होता है डिफॉल्ट रूप से 0.5 इंच ये गैप होता है। अंडरस्टैंड? अब ये कंफ्यूज मत होना, कॉलम का भी आपने 0.5 बताया और आप इसका भी क्या बता रहे हो, 0.5 इंच बता रहे हो। जी बिल्कुल, इसका भी 0.5 इंच ही होता है आपका जो इंडेंट की साइज होती है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, ठीक है। अंडरस्टैंड? इसका तीसरा ऑप्शन सही है, इंडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत से समझदार लोग समझिए क्या पूछा गया। निम्न में से कौन बत, आपको यह बताता है कि आप किस पृष्ठ पर हैं और कुल पृष्ठ की संख्या भी बता देता है आपको। टाइटल बार बताता है, स्टेटस बार बताता है, फॉर्मूला बार बताता है, या फिर स्क्रॉल बार बताता है। तो भाई साहब स्क्रॉल बार का काम तो पेज को अप और डाउन करना है, ठीक। फॉर्मूला बार मतलब फॉर्मूले से संबंधित काम करेगा। टाइटल बार टाइटल को दिखाएगा, हेडिंग वन, हेडिंग टू या जो भी हेडिंग है, डॉक्यूमेंट वन, डॉक्यूमेंट टू, डॉक्यूमेंट थ्री, या if you आपका नाम हो सकता है, कुछ भी। एक बच रहा है स्टेटस बार, जो कि आपका करंट सिचुएशन बताएगा। निम्न में से कौन आपको बताता है कि आप किस पृष्ठ पे हैं, मतलब करंट सिचुएशन का मतलब ही समझ में आ गया हो गया स्टेटस बार। चलिए यहाँ पे देखते हैं, हम स्क्रीन को थोड़ा जूम करते हैं और अभी आप देखिए वन ऑफ वन पेज यहाँ पे हुए हैं, ये दिखा रहा है वन ऑफ वन पेज। अगर आप मान लीजिए एक और पेज ले लेते हैं तो आपको यहाँ पर दिखाएगा टू ऑफ टू पेज, ठीक है। तो आंसर आपको मिल गया होगा। ये बार कौन सा होता है, इसको बोलते हैं स्टेटस बार। इसको क्या बोलते हैं, स्टेटस बार। तो बी आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन कौन सा है। अगला क्वेश्चन है टेक्स्ट की पंक्तियों के बीच रिक्त स्थान की मात्रा कहलाती है। मैं देखो स्लो इसलिए पढ़ रहा हूं कि आपको समझ में नहीं तो पढ़ सकता हूं। टेक्स्ट की पंक्तियों के बीच रिक्त स्थान की मात्रा कहलाती है, नहीं, टेक्स्ट की पंक्तियों के बीच में जो रिक्त स्थान है वो क्या कहलाती है? लाइन के बीच में स्पेस कहलाती है, पैराग्राफ के बीच में स्पेस कहलाती है, इंडेंट कहलाती है, या कोई भी नहीं कहलाती है। देखिए पैराग्राफ लिखा हो तो बात अलग है, तो इसको कोई मतलब नहीं है। इंडेंट मैंने अभी पिछली वाली वीडियो में बताया क्या होता है, मार्जिन और टेक्स्ट के बीच में जो होता है उसको मार्जिन को इंडेंट कहते हैं। अब सवाल था लाइन टेक्स्ट की पंक्तियों के बीच में एक लाइन के बाद दूसरी लाइन का जो गैप है वो क्या कहलाता है। सिंपल सा है, बोल ही रहा है यहाँ पे। ये देखिए इस लाइन और इस लाइन के बीच में जो ये गैप है बीच में, इसको क्या बोलते हैं, लाइन स्पेसिंग बोलते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो गया, लाइन स्पेसिंग इसका राइट आंसर हो गया। चलिए अभी खत्म नहीं हुई कहानी, अभी लाइन स्पेसिंग का काम अधूरा है, अधूरा है मतलब और सवाल आते हैं इसमें लाइन स्पेसिंग से संबंधित। तो लाइन स्पेसिंग ये आपका है यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ से होम में जाता हूँ तो होम के अंदर जब आप जाते हो तो पहला तो क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि ये लाइन को स्पेस देने के लिए हमें कौन सा टैब यूज करना पड़ता है, होम टैब। लाइन की स्पेसिंग के लिए किस ग्रुप का यूज करते हैं, आप देख सकते हैं यहां पर पैराग्राफ ग्रुप का यूज कर सकते हैं। किसका, पैराग्राफ ग्रुप का यूज कर सकते हैं। पैराग्राफ में आप जाते हो तो ये देखिए आपको एक टैब मिल जाता है लाइन एंड पेज। यहाँ पे क्वेश्चन देखो, डिफॉल्ट लाइन कितना होता है, लिखो डिफॉल्ट लाइन कितनी होती है, वन। डिफॉल्ट लाइन कितनी होती है, वन लाइन स्पेस होता है। मैं करके दिखाता हूं आपको, कंट्रोल प्लस ए कर लेता हूं, सेलेक्ट, सवा लाइन कर सकते हैं, डेढ़ लाइन कर सकते हैं, दो लाइन कर सकते हैं, ढाई लाइन कर सकते हैं, तीन लाइन कर सकते हैं और भी कर सकते हैं। अब सवाल आता है कितना कर सकते हैं, क्या क्या बोलते हैं। तो मैंने लिखा लाइन स्पेस पे क्लिक किया और मैं यहाँ पे आपको नोट कराना चाहूँगा लाइन कितनी तरह की होती है, तो ये आप देख सकते हैं। I think हमने पिछली कोई वीडियो में आपको ये बारे में बताया भी था, अगर आप चाहें तो यहाँ पे नोट कर सकते हैं। लाइनों के बीच में जो स्पेस होता है वो सिंगल लाइन का होता है डिफॉल्ट रूप से। आप डेढ़ लाइन का भी स्पेस कर सकते हैं, आप डबल लाइन का भी यूज कर सकते हैं, एटलीस्ट का भी यूज कर सकते हैं और एग्जैक्ट का भी यूज कर सकते हैं। ये इतनी तरह के लाइन स्पेसिंग होती हैं, single, 1.5 line, double line, at least और एग्जैक्टली, और बाकी मल्टीपल अपने हिसाब से जितना भी आप करना चाहें कर सकते हैं। तो I think आपको समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन, ये चीजें। तो लाइनों के बीच में स्पेस आप यहां पर दे सकते हैं, ठीक है ना। तो जितनी भी लाइनों के बीच में स्पेस देना हो आप दे सकते हैं। बाय डिफॉल्ट एक होती है, अंडरस्टैंड। ये किस टैब में होता है, होम टैब में। किस ग्रुप में होता है, पैराग्राफ के ग्रुप में आप ये लाइन के बीच में स्पेस का जिक्र कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसका आंसर ए, हाँ, लाइन स्पेसिंग। अगला क्वेश्चन, एमएस वर्ड में टेस्ट किस टेस्ट केस को बदलने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है। अभी इससे पहले कुछ क्वेश्चन आए थे पिछले वीडियो में, वहां पर भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, बट पूछने का तरीका अलग था। अभी तरीका क्या है, कह रहा है टेस्ट केस को बदलने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज करते हैं। शिफ्ट प्लस एफ टू का यूज करते हैं, शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज करते हैं, शिफ्ट प्लस एफ फोर का यूज करते हैं या शिफ्ट प्लस एफ फाइव का यूज करते हैं। आप में से बहुत से दोस्त कहते हैं सर हमको एमसीक्यू दे दीजिए, मैं आंसर बता लूंगा। मैं आपको बता दूं एमसीक्यू तो और कंफ्यूज करता है। तुक्का मारने के लिए तो चलो चलो तुक्का मार दिया आपने, तुक्का नहीं मारना है, आप सटीक आंसर बताओ ना, आपको मालूम हो तो सही बताइए। जी हाँ, शिफ्ट के साथ F3, इसका राइट आंसर क्या होगा, शिफ्ट के साथ F3। कैसे करते चलिए देखते हैं। जैसे ये है, ये सेंटेंस में लिखा हुआ है, मैंने इसको स्मॉल में कैपिटल में कर दिया शिफ्ट के साथ F3 दबा करके, शिफ्ट के साथ F3 दबा करके मैंने इसको जो है स्मॉल में कर दिया और फिर सेंटेंस में कर दिया। ऐसे जितना भी आप करना चाहे तो ये शिफ्ट के साथ F3 का यूज कर सकते हैं, जिसको हम लोग शॉर्ट भी बोलते हैं, SORT short भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन था आपका, शिफ्ट के साथ F3 change case use कर सकते हैं आप, चेंज केस की मदद से आप ये काम करते हैं। तो चेंज केस की शॉर्टकट की शिफ्ट प्लस F3। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, पैराग्राफ को जस्टिफाई करने की शॉर्टकट की क्या होती है? आपको किसी पैराग्राफ को जस्टिफाई करना है। जस्टिफाई का क्या मतलब होता है आपको बताएं। हम लोग चार तरीके से लिखते हैं, मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पर ये मेरा टेक्स्ट है, मैंने इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से कंट्रोल ए कर लिया, सेलेक्ट हो गया। मैं जूम करता हूँ, यहाँ पे मैं अलाइजमेंट आपको दिखाता हूँ। देखो तो चार तरीके के अलाइजमेंट है। पहला होता है लेफ्ट। लेफ्ट का मतलब लेफ्ट से लिख रहा है, राइट की तरफ जाएगा, राइट में कम होगा, ज़्यादा होगा, लेफ्ट में लेकिन बराबर होगा। दूसरा होता है सेंटर, ये बीच से लिखेगा और बीच पे ही खत्म करेगा, समझ में आई। और तीसरा होता है राइट साइड से, राइट साइड से लिख सकते हैं आप। और चौथा होता है जस्टिफाई, ये बराबर से कह रहा है, क्या कर रहा है, बराबर से। और क्वेश्चन क्या है, पैराग्राफ को जस्टिफाई करने की शॉर्टकट की क्या है, मैं आपको करके भी दिखाता हूँ शॉर्टकट की भी। पहला यहाँ पर दिख भी रहा होगा आपको, कंट्रोल प्लस जे। अगर आप यहाँ से कंट्रोल एल दबाते हो तो लेफ्ट अलाइनमेंट, अगर आर दबाते हो तो राइट अलाइनमेंट, अगर ई दबाते हो तो सेंटर अलाइनमेंट, और अगर आप जे दबाते हो तो जस्टिफाई अलाइनमेंट। जस्टिफाई का यूज कब करते हैं, जब हम लेटर लिखते हैं, एप्लीकेशन लिखते हैं, तो हमें पूरा बराबर से चाहिए होता है, तो वहां पे हम लोग जस्टिफाई का यूज करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन भी कुछ इस तरह से है, पैराग्राफ को सेंटर में लाने की शॉर्टकट की क्या होती है। Control L, control D, control C, control E. यार कंट्रोल एल से तो लेफ्ट में जाता है, कंट्रोल डी से तो फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स खुलता है, कंट्रोल सी से तो कॉपी होता है, बचा जो वही आंसर राइट है। क्या बचा, कंट्रोल प्लस ई से सेंटर में आता है। करके देखते हैं। ये देखिए हमारे पास ये जस्टिफाइड टेक्स्ट है, मैंने कंट्रोल प्लस ई कर दिया, ई से शुरू होगा और ई पे खत्म होगा। समझ में आया, यानी कि सेंटर से सेंटर पे खत्म होने वाला है। तो राइट आंसर क्या हो गया, कंट्रोल प्लस ई की मदद से हम सेंटर अलाइनमेंट में कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा है, टेक्स्ट फॉर्मेटिंग क्या है। आपसे पूछा है टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग क्या है, शब्दों में कलर देना और शब्दों को अंडरलाइन करना। चलिए करके देख लेते हैं। शब्दों में कलर दे देते हैं हम इसको, यहां से हमने कलर दे दिया, कलर हो गया। मैंने अंडरलाइन कर दिया, यहां से मैंने अंडरलाइन कर दिया, हो गया। और दूसरा ऑप्शन में है शब्द के फॉन्ट बदलना, मैं बदल करके देख लेता हूं। यहां पर शब्द के फॉन्ट को भी बदल लेता हूं, ये देखिए कोई भी कर लेता हूं, ठीक है ना, ये कर लिया। शब्द को बोल्ड और इटैलिक करना कर देता हूं, बोल्ड भी कर देता हूं, हो गया, इटैलिक भी कर देता हूं, हो गया।
क्या है ये सब? ये सब टेस्ट की फॉर्मेटिंग ही तो कर रहे थे आप, तो सारे के सारे आंसर सही हैं। शब्द को कलर करना, अंडरलाइन लगाना, बोल्ड करना, फॉन्ट की साइज चेंज करना, इटैलिक करना, ये सारा का सारा क्या है? टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग है, टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेज फॉर्मेटिंग क्या है? पेज की जो फॉर्मेटिंग होती है वो क्या है? पेज में कलर देना, चलिए देते हैं, कहां से देते हैं पहले ये देखते हैं। पेज में कलर लगाने के लिए हम लोग जाते हैं डिजाइन में, याद रखिएगा जब भी किसी पेज को कलर करना हो तो कौन सा टैब यूज करते हैं? डिजाइन टैब। क्वेश्चन था ये। यहां पे आपको <clears throat> पेज बैकग्राउंड का एक ग्रुप मिलता है जिसके अंदर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, वाटरमार्क, पेज कलर और बॉर्डर कलर। बॉर्डर यानी पेज बॉर्डर कलर करना है। यहां से हमने यहां पर क्लिक किया, पूरा का पूरा पेज क्या हो जा रहा है? कलर। क्वेश्चन देखो अगला क्या आता है, क्या करंट पेज ही कलर होता है या कि होल डॉक्यूमेंट? मैं इंटर करके दिखाता हूं, एक पेज ला करके, ये देखिए एक पेज लाया वो भी कलर है। तो याद रखिएगा यहां पर आपका जो कलर है वो सब पर लग रहा है, ठीक है। चलिए बहरहाल मैं यहां से इसको हटाना चाहता हूं, यहां से मैंने कर दिया नो कलर। और एक क्वेश्चन आता है, जो मैंने एक पेज पे अप्लाई किया है क्या दूसरे पे दूसरा कर सकता हूं? जी नहीं, जो एक पेज पे है वही दूसरे पेज पे भी बैकग्राउंड कलर आपका मौजूद रहेगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, ठीक है ना। अगला ऑप्शन क्या दिया है, पेज में रो और कॉलम देना, भैया वो तो टेबल कहलाता है, ठीक है। पेज में हेडर और फुटर देना, बहरहाल यहाँ पे कलर ये वाला क्वेश्चन चल रहा था, आ, ये यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ, ये क्वेश्चन था, पेज कलर देना, पेज में रो एंड कॉलम देना, ठीक है ना। अच्छा, पेज में हेडर और फुटर देना, पेज में हेडर और फुटर देना, ये क्या है, ठीक है। तो रो और कॉलम देना भी क्या होता है पेज पर, टेबल बनाना भी क्या है, पूरा फॉर्मेटिंग ही कर रहे हो आप। पेज में हेडर और फुटर दे रहे हो तो भी क्या कर रहे हो, फॉर्मेटिंग कर रहे हो। तो ये सारा का सारा क्या है, पेज फॉर्मेटिंग कहलाता है, ठीक है ना। तो सारे के सारे आंसर यहां पर सही हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एमएस ऑफिस में डिफॉल्ट प्रिंट मोड क्या होता है? Portrait, web layout, landscape, full screen. आप देख लो यार यहां से, ये है आपका डिफॉल्ट प्रिंट, मैं दिखा रहा हूं आपको, देख लो कैसा है, पोर्ट्रेट है या लैंडस्केप है। मैं यहां पे दिखा भी देता हूं ओरिएंटेशन, ये देखिए क्या लिखा है, पोर्ट्रेट। तो डिफॉल्ट ओरिएंटेशन क्या होता है, वो होता है पोर्ट्रेट होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। और अब आपसे क्वेश्चन, आगे के क्वेश्चन जो होंगे वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा आपको, और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।